नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल secretoflife पे। आज की वीडियो वृश्चिक राशि के लिए मार्च 2022 का राशिफल लेकर के मैं आया हूं। देखिए, अगर आप वृश्चिक राशि के हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं एक, अ, मार्च के महीने में जो ग्रहीय व्यवस्था है, जो गोचर की व्यवस्था है, उसके अनुसार क्या रिजल्ट रहने की पूरी संभावना है उस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ थोड़ा सा बात करेंगे मिड में साढ़े सात ही खत्म हुई है, क्या परेशानियों से आप थोड़ा गुजर रहे हैं, अभी किन बातों को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, उस पर भी चर्चा करेंगे, क्योंकि आप साढ़े सात से निकले हैं। उसके बाद, अ, जो रेमेडीज़ पे भी कुछ चर्चा करेंगे और कुछ आपकी कमियों पे भी बात करेंगे, किन बातों का आपको इस वक्त ध्यान रखना चाहिए। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, बहुत कम समय में मैं कोशिश करूंगा आपको टू द पॉइंट हर चीज़ क्लियर करने की। देखिए, जो ग्रहीय व्यवस्था है उसको सबसे पहले देख लेते हैं। मंगल पूरे महीने मकर राशि में बने रहेंगे, शनि भी पूरे महीने मकर राशि में बने रहेंगे, राहु वृष में, केतु वृश्चिक में और जुपिटर, जुपिटर यहां पर कुंभ में पूरे महीने बने रहेंगे। ये उसके बाद जो मरकरी है, मरकरी आपका 5 या 6 मार्च से कुंभ में रहेंगे और फिर 24 मार्च से ये मीन में चले जाएंगे और वीनस पूरे महीने मकर राशि में यहाँ पे बने रहेंगे। ये ग्रहीय व्यवस्था है आपकी मार्च के महीने में। टू द पॉइंट मैं स्टार्ट करता हूं सबसे पहले लग्नेश से। देखिए, मंगल लग्नेश आपके पूरे महीने उच्च के मार्च के महीने में बने रहेंगे। ये अच्छी बात है। अच्छी इस मामले में है कि आपका पराक्रम जबरदस्त रहेगा। शनि और मंगल की युति यहां पर बनेगी। शनि और मंगल की युति आदमी को एनर्जेटिक बनाती है, रिस्क टेकर बनाती है। रिस्क लेंगे आप मार्च के महीने में, गौर करिएगा मेरी बातों पर, देखिएगा आप नए वेंचर्स को स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे, अपने काम में रिस्क लेंगे, ये एक अच्छी बात है। और उसके साथ साथ पराक्रम भी आपका अच्छा रहेगा मार्च के महीने में। ध्यान आपको क्या रखना है, शनि और मंगल की युति है, एंगर पे थोड़ा सा कंट्रोल करके चलिएगा। आप गौर करिएगा, इधर कुछ दिनों से एंग्री मैन थोड़ा सा आप हो गए हैं, मंगल जब से मकर में चल रहे हैं तो ये एंगर को थोड़ा सा कंट्रोल करके चलने की कोशिश कीजिएगा, तब स्थिति आपके लिए ज्यादा बेहतर रहेगी। और यहां बैठा मंगल भाग्य भाव को देख रहा है, शनि भाग्य भाव को देख रहे हैं। पराक्रम से भाग्य की प्राप्ति आपकी दिख रही है मार्च के महीने में। जितना हो सके पराक्रम करिए, अच्छा रहेगा स्थिति आपके लिए। गुरु आपके देखिए धन भाव के लॉर्ड होकर के और ज्ञान भाव के लॉर्ड होकर के फोर्थ हाउस में बैठे हैं। गुरु की स्थिति बढ़िया है। इस वक्त गुरु की दृष्टि आठवें घर पे, प्रोफेशन हाउस पे और आपके ट्वेल्थ हाउस पे पड़ रही है। दो तीन चीजों का आपको बेनिफिट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। धन को लेकर के, फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर के समय बुरा नहीं है, समय अच्छा चल रहा है। फाइनेंशियल कंडीशन के लॉर्ड आपके यहां बैठे हैं। ज्ञान अर्जन के लिए समय अच्छा है, मार्च का महीना ज्ञान अर्जन के लिए अच्छा है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो एजुकेशन आप अच्छा गेन करेंगे। अगर आपका एजुकेशन से रिलेटेड काम है तो वहां पर आपका ग्रोथ अच्छा दिख रहा है। फाइनेंशियल कंडीशन कमोबेश आपके लिए अच्छी दिखाई दे रही है मार्च के महीने में, क्योंकि सेकंड लॉर्ड की पोजीशन बढ़िया है। उसके बाद जो मरकरी की पोजीशन है, देखिए मरकरी इनकम लॉर्ड होकर के, बुध जो है इनकम लॉर्ड होकर के कुछ दिन यहां सूर्य के साथ बुधादित्य योग में रहेगा और फिर कुछ दिन के लिए वो बुधादित्य योग खत्म हो जाएगा और फिर 24 मार्च से यहां पर बुधादित्य योग में यहां पर मरकरी रहेगा सूर्य के साथ। ये जो कंडीशन है 5 मार्च के बाद, 5 मार्च तक यहां मरकरी रहेगा, उसके बाद मरकरी यहां और यहां गोचर करेगा। ये इनकम की अच्छी स्थिति को दिखा रहा है।
पाँच मार्च के बाद आपके लिए इनकम जो है वो इंप्रूव करता हुआ दिखाई दे रहा है और फिर 24 मार्च से जब यहां मरकरी बैठ करके उच्च दृष्टि अपने ही घर पे डालेंगे तो स्थिति और आपके लिए अच्छी होगी। तो मार्च के महीने में इनकम के विभिन्न स्रोत आपके लिए खुल सकते हैं। सूर्य और मरकरी का बुध आदित्य योग दो बार बनेगा, जो आपको मैनेजमेंट की अच्छी शक्ति देगा और चीजों को आप बेहतर तरीके से मैनेज करके अपने फाइनेंशियल कंडीशन को बेहतर करने की पूरी जद्दोजहद करेंगे और उसमें कुछ हद तक कामयाबी भी आपको हासिल होगी, डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशंस की आपकी कुंडली में भी ग्रह कैसे बैठे हैं, क्योंकि ये एक ग्रह व्यवस्था है। अब उसके बाद देखिए प्रोफेशन की मैं अगर बात करूं, सूर्य आपके प्रोफेशन लॉर्ड होकर के फोर्थ हाउस में बैठे हैं, अपनी ही दृष्टि से प्रोफेशन हाउस को देख रहे हैं। निश्चित रूप से आपके प्रोफेशन में ग्रो करने का टाइम है, नए काम आपके लिए मिलने के चांसेस बनेंगे। अगर आप गवर्नमेंट जॉब में हैं प्रमोशन के चांसेस बनेंगे, अगर प्राइवेट जॉब में हैं तो भी प्रमोशन के चांसेस बनेंगे। एडमिनिस्ट्रेशन से आपका संबंध बढ़िया रहेगा क्योंकि सूर्य की स्थिति अच्छी है और राहु और शनि किसी भी ग्रह से गोचर में सूर्य पीड़ित नहीं है। तो इस वक्त जो स्थिति है आपके एडमिनिस्ट्रेशन से संबंध की, वो बढ़िया स्थिति नजर आ रही है, अच्छी स्थिति नजर आ रही है। तो पदोन्नति के चांस अच्छे हैं, कैरियर में ग्रोथ के चांसेस अच्छे हैं, आपके काम में ग्रोथ के चांसेस अच्छे हैं और नए काम भी आप रिस्क लेकर कर सकते हैं, ऐसा संकेत मार्च के महीने में दिखाई दे रहा है। उसके साथ साथ अगर मैं मैरिज लाइफ की बात करूं तो वहां पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। वीनस आपका थर्ड हाउस में बैठा है, राहु राहु नाइन्थ दृष्टि से एक्सपेक्ट करेगा वीनस को, मैरिज लॉर्ड को, राहु मैरिज हाउस में बैठा है। थोड़ा सा मैरिज लाइफ में आप संतुलन बना करके चलिएगा, एंगर को कंट्रोल करके चलिएगा, स्थिति आपके लिए ज्यादा अच्छी रहेगी। पार्टनरशिप में थोड़ा सा भरोसा करने से बचिएगा। अगर आप पार्टनरशिप बिजनेस में हैं तो मार्च के महीने में आप सोच समझकर भरोसा करें, पार्टनर पे बहुत ज्यादा भरोसा नहीं करें, उस दृष्टिकोण से समय थोड़ा सा कम अच्छा है पार्टनर पे भरोसा करने के दृष्टिकोण से। उसके बाद देखिए केतु और राहु, हाँ एक चीज और बता दूं, लैंड प्रॉपर्टी खरीदने के लिए भी ये अच्छा समय आपके लिए हो सकता है अगर आप खरीदने की सोच रहे हैं, क्योंकि फोर्थ हाउस में सूर्य, फोर्थ हाउस में मरकरी, हो सकता है लैंड प्रॉपर्टी से आपको इनकम भी हो अगर आप उसको सेल करने की सोच रहे हैं तो उसका समय भी आपके लिए है। उसके बाद जब सूर्य यहां फिफ्थ हाउस में गोचर कर जाएंगे आपके 14 मार्च के बाद 15 मार्च से, तो स्थिति आपके लिए ज्यादा अच्छी है। आप अपने नॉलेज का बेहतर इस्तेमाल अपने प्रोफेशन के लिए करेंगे और उसमें आपको कामयाबी मिलती हुई दिखाई दे रही है। नए आइडियाज आपके अंदर आएंगे, इनोवेटिव आइडियाज आपके अंदर आएंगे and that will make a profit for you. तो कुल मिलाकर कहूं तो थोड़ा सा स्वास्थ्य पर ध्यान रखिएगा, एंगर आपके लिए ज़्यादा हो सकता है, एंगर पर थोड़ा कंट्रोल करके चलिएगा क्योंकि राहु की दृष्टि भी लग्न पर, शनि मंगल की युति, थोड़ा सा वैसे भी आप थोड़े से एंग्री होते हैं वृश्चिक लग्न वृश्चिक राशि वाले, अगर वैसे तो दिल के बड़े साफ होते हैं, बहुत क्लियर हार्ट पीपल, बहुत ही इनोसेंट पीपल, लोग मिसअंडरस्टूड करते हैं इनको। हाँ ये बात अलग है कि माफ़ नहीं कर पाते, जो इन, इनके अंदर इनका कहना है भैया हम बहुत सही हैं तो मेरे साथ सही रहो, if you are not right with me I will not forgive you, ये इनका वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि वालों का होता है। हालांकि थोड़ा सा अगर आप कंट्रोल करके चलें एंगर पे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको एक चीज थोड़ा आत्मसात करना पड़ेगा कि हर इंसान इस दुनिया में डिफरेंट है, तो हर इंसान अपने तरीके से अपनी ग्रहीय व्यवस्था के अनुसार जीता है, तो ज़्यादा चेंज करने की कोशिश आपको नहीं करनी पड़ेगी। क्योंकि देखिए वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि वाले ऐसे लोग होते हैं, ये चाहते हैं भाई हम सही हैं तो सामने वाला भी बिल्कुल सही रहे, लेकिन आपको थोड़ा सा ये बात समझकर चलना होगा कि हर आदमी वृश्चिक राशि और वृश्चिक लग्न का नहीं है, तो अकॉर्डिंगली ही वो बिहेव करता है। जैसे आप वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि के हैं तो इसी गुणों से आप प्रभावित हैं, वैसे आपका जीवन स्टार्टिंग फेज में संघर्षमय रहता है और आगे चल के वृश्चिक राशि वाले बहुत बड़े बड़े काम भी करते हैं, क्योंकि बहुत बड़े रिस्क टेकर होते हैं। इमोशन और एग्रेशन का जबरदस्त समन्वय इनके अंदर होता है। इमोशन भी उतना ही है और एग्रेशन भी उतना ही है। ये भगवान शिव के जो अंश है, जो मंगल मंगल से प्रभावित होते हैं, तो शिव की शिव की जो दयामयी दृष्टि है ना, वो भी इनके अंदर होती है और विनाशक शक्तियां भी इनके अंदर होती है। इसलिए प्रतिशोध की भावना भी उतनी ही रखते हैं और मदद की भावना भी उतनी ही रखते हैं और टिट फॉर टैट जानते हैं। ये इनको ये चीज़ पता है, अगर इनका दिल किसी पे आ गया तो ये बहुत मदद करेंगे और अगर दिल टूट गया तो जल्दी से दिल जोड़ेंगे नहीं उससे, क्योंकि ये धोखा पसंद नहीं करते। उसी तरह के लोग आप होते हैं। पर आपको थोड़ा सा आपको एडजस्टमेंट करके चलना पड़ेगा लाइफ में। जो मैंने कहा वो समझ के थोड़ा सा चलिए। ये आपकी कमी है कि आप हर इंसान को अपने तरीके से चाहते हैं कि वो मेरे अनुसार चले, वो नहीं चल सकता। इस बात को आपको समझना पड़ेगा। जहां तक हो सके लोगों को थोड़ा फॉरगिव कीजिए। और हाँ, मैं खुल के कहता हूं, अगर आपको लगता है कुछ लोग डिप्लोमेटिक हैं दुनिया में, तो थोड़ा सा डिप्लोमेटिक होकर भी चलिए, वो आपके लिए जरूरी है। और शनि साढ़े साती में वो ज्ञान आपको अच्छे से मिल गया है। I know this thing. अब देखिए ये जो व्यवस्था है, ये व्यवस्था के आधार पर एक बार अगर मैं समरी खींच लूं तो भाग्य का साथ आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। प्रोफेशन की स्थिति भी ठीक है, स्पेशली 14 मार्च के बाद भी स्थिति ठीक है और 14 मार्च से पहले भी स्थिति ठीक है। आपके प्रोफेशन में ग्रोथ है, इनकम की स्थिति भी लगभग ठीक है आपके लिए। बस थोड़ा सा हेल्थ पे ध्यान रखिएगा, मैरिज लाइफ पे ध्यान रखिएगा और पढ़ाई एजुकेशन की भी स्थिति अच्छी है, फाइनेंशियल कंडीशन भी इंप्रूव होने के चांस है। पास्ट में जाने से बचिएगा क्योंकि केतु लग्न पर और राहु सेवंथ हाउस में पास्ट में आपको ले जाता है, चिंता कराता है, डिप्रेशन में रखता है। इन सब चीज़ों से थोड़ा सा बचकर चलिएगा। हनुमान जी की आराधना करिएगा, शिव जी की आराधना करिएगा और सूर्यदेव को नमन करिएगा, उनको उनके बीज मंत्रों का जप करिएगा, कमोबेश स्थिति ठीक नजर आएगी। हाँ, अगर इसके अलावा ज़्यादा डिटेल्स में जानकारी चाहिए तो अपनी कुंडली भी एनालिसिस करा लीजिएगा, क्योंकि ये गोचरीय व्यवस्था है। आपकी कुंडली में ग्रह किस स्थिति में बैठे हैं, लग्न कुंडली की, नवमांश कुंडली की क्या स्थिति है, महादशा किसकी चल रही है, अंतर्दशा किसकी चल रही है, षडबल में ग्रहों की क्या स्थिति है, अष्टक वर्ग की क्या पोजीशन है, सभी चीज़ों पर डिपेंड करता है आपका लाइफ और आपका प्रेडिक्शन। तो अगर विशेष कंडीशन में आप सारी चीज़ों को डिटेल में जानना चाहते हो तो एक बार KUNDALI ANALYSIS भी करा लीजिए। अगर आप हमसे कराना चाहते हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन में मेल और WhatsApp नंबर मिल जाएगा, आप वहां कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आपको जहां भी अच्छा लगे आप करा सकते हैं। Thank you so much.